बनाना है तो हम कर सकते हैं यह करके दिखाना है यह और तो उन्हों ने बहुत जंब लिए लिए नाट एक साथ हो इस पर स्पर्कार यहां पर में एंट्री वा करती थी इवागी यह जो मैंने डॉट डॉट दिखाया दिजर फैंस पेंस समझते ऊंच फैंस फैंस आप अर्फैंस का बाउंडरी कर देते हैं तो फस्ट ये में क्या हुआ जब आप जाते हो तो वहां पर आपको sharing basis पर room मिलते हैं sharing basis पर समझ पाले हो हाँ सर क्योंकि first year के बाद में second या third year में आपको single rooms a lot हो जाएंगे और जिस साल हम गये थे उस साल IIT की seats या mains की seats बड़ी थी तो वो जो rooms design थे ये hostel बहुत पुराने थे यह मतलब यह तब से हैं जब से यह regional engineering college हुआ करता था यह और फर्स्ट यह को ही सबसे पुराने और मिलते हैं फाइनल यह और जो बागी PhD वगरा सुडेंट्स हैं उनको नए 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 और तो यहां पहुंचे तो यह बहुत ही जरजर हालत में थे hostels कोई बात नहीं excitement अलग होता है इनकी हालत पर कुछ comment जान जाता भी नहीं तो यहां पहुंचे तो क्या हुआ वहां पर क्या है आपको एक रूम में इसमें जो पहले से जो बनाया गया था जिसको सोचकर वह रूम का design था ए एक ही रूम में अब तीन तीन की जगह चार चार स्टुजेंट्स को अजस्ट करना स्टाट किया तो यह पहला ही दिन था बैग वैग लेके पहुंचे वहां पर जाके आपको अपने documents दिखाने होते हैं अपका admit card दिखाना होता है उसके बाद में वह आपको बाइडेफॉल्ट उस दिन जब हम लोग पहुंचे तो अपना अपना सब लोग वह बोलते ना हाँ रूम वह देखा हो थी इडियर्स में लिस्ट लगती है वैसे तो लिस्ट भी लगी हुई थी आपको जब कांसिलिंग चाहरे दोक्यमेंट सब्सक्राइब में तो आपको बता भी दिए हैं आपका रूम नंबर यह और बैड नंबर यह तो अंदर जाकर आप आपस में कर सकते हो तो मैं पर बसके बाते ही कर रहे थे चार लोग इस रूम में कठे हुए और पहले वाधन जो था वह स कि अगले ही दिन मेरा बड़े था मतलब 26th of July को मैं वहां गया 27th को मेरा जनम दिन होता है अब 12 बजे तो अपने को यह यादत होती कि कि सब्सक्राइब सब्सक्राइब और मेरा जनम दिन है अब यहां पर गया इस होस्टल के अंदर कोई अब जोटी सी एक दुकान होती है जिस पर आप साबून तेल पेस्ट यह सब चीज़ें खरीच सकते हैं और मैस होती है मैस में खाना मिलता है और कि आपको क्या होता है जब आप फ्रेशर सोते हो रैगिंग से बचाने के लिए कालेज केमपस तक गार्ड की टीम लेके जाती है समझ वहां गार्ड करके आपको कॉलेज केमपस पढ़ाय पहुंचाय जाता है इनीशली में आपको ऐसा लगता है और इतनी सीक्यूर्टी दी जाती है this is to avoid ragging कि किसी बच्चे के साथ कोई जुल्म ना हो इस वज़े से आपके साथ जाएंगे काउंट करके वहाँ पहुचाएंगे क्लास खतम होने के बाद में काउंट करके वापिस ले आएंगे आप इनीशली डेड़ दो या तीन महीने इनी बाउंटरी के अंदर ही रहोगे यू नॉट सपोज और अलाउड तु गो आउटसाइट आया ना तो थोड़ा सा जेल टाइ तो हमारे में जो एक था हम चारों में से ही और धोस में से यह ताती संटेको चलते हैं कहाँ कोलेज की पूरी बाउंटरी से बाहर निकल जाओ कोई भी एक भाना ले लो जैसे कि मुझे कुछ अपने की से खरीद के लानी है, मुझे किसी से मिलके आना है, मैं घर जाना चाहरा हूँ, ऐसी कुछ बाते करके आप पूरा कॉलेज लीव कर जाओ, तो कोई दिक्कत नी है, तो फिर उन्होंने बोला कि भई उस लड़के ने ब सैमती अपनी दिखाई, सैमती बोले ठीक है, फिर मैं बोलो वापिस कैसे आएंगे, ये तो बता, जा तो चल तो ये बोलके चला कि घर जा रहे है, वापिस बोलेगे, बोलेगे कोई बात नहीं, वापिस आगे हम, आइमिंग जो है, जैसे कि यहां पर हमें होस्टल में, बोलेगे, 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 ये दन हुआ, चलो, सुबह सुबह एकदम तयार होके, छे बजे, बोले हम तो घर जा रहे है, अलग लग तरीके से निकल गे, बार एक joint point पे मिले, मतलब की, जहां पर तारह तीनों इकठे होके, हम लोग चारों इकठे होके, बैठे, फिर वो जो है, छोटा साही शहर है, ज्यादा कुछ घूमने का है, नहीं, उसमें मॉल है, वहाँ घूम फिर लिए, फिर उन्होंने बोला कि पार्टी दो, मैं थोड पर दर देखतें, अब वह जो timing, उसने चूज़ की, हो शो था तीन से छे वाला तो है, तो हेरी पॉर्टर में हम तीन से छे बजे तक बैठे रहें, तीन से छे बजे के बात में, चारों के मन मेन इंगी था, चारों के मन में एक ही था कि भया छे बच चुके हैं अब जितनी स्पीड से हो सके उतनी स्पीड से हॉस्टल की तरफ मूव किया जाए वरना वो हमें एंट्री नहीं देंगे और एंट्री देंगे तो पूस्ताश बहुत होगी जिसमें वार्डन के पास फोन जाएगा वार्डन घरवालों को फोन करेगा घरवाले से पूछा जाएगा कि आपके बच्चे घर आये थे क्या आज ये घर से इतना लेट आए हैं तो फिर मैंगा आप फसेंगे भागो पुल तेज भागे जैसे हम यहां पहुंचे तो हमें धिग गया कि यहां पर कुछ लोगों को उन्होंने रोक रखा है उन्हें पूष्टाश चल लिए यहां नॉट सपोस्ट टू एंटर डारेक्टली क्योंकि टाइमिंग हाँ वो हो चुकी थी छे बजे ही उन्होंने रोक दिया बोले अब नहीं जाने देंगे फोन गरवाओ घर से यह करवाओ वो करवाओ तो अब प्लैन में ट्विस्ट बोलेगी अब क्या करें बोले एक काम करते हैं कल सुबह जल्दी आएंगे यह सब मैं तो हाई बरता था जो भी प्लैन बरना था पार्टी बॉए बहुत है जो तुम बोले वैसे करते जाएंगे अब बताओ यह अंदर तो जाने नहीं होगा इसमें भी ओपी प्लैन सुनना की केंपस में जाते हैं सीधा सीधा क्लास में एंट्री ले लेंगे और फिर इनके साथ वापिस आ जाएंगे बट मैंने बोला वह तो काउंट करके आता है तो बोले कोई बात नहीं एक काम करेंगे कॉलेज बाहर से आएंगे वापिस सीधा सीधा इनके पास सुबह सुबह आ जाएंगे बोले बस अभी आई है सुबह सुबह तो यह एंटर करने ही देंगे यह ठीक है तो हमने क्या किया अच्छा उससे पहले हमने एक कोशिश की इधर से फैंसिस से गुसने की बड़ या गार्ड की पूरी एकदम ओपी प्रो आज लोग हम लोग जो है वो शहर में गुजारने वाले हैं मतलब कुछ करेंगे ववस्ता उसके बाद में कल सुबह आएंगे वापिस ठीक है चले गए अब जब वहां गए तो होटल में वह आप लोगों से क्या करता है दो रूम हमने बोले कि हम चार लोग है हमें दो रू कोष्क क कॉलेज वाली डी बुलेगे ठीक है उस शाय लिखा हुआ होता है कि यह फर्स्ट यार के बच्चे है और जैसे कि जिस भी जैसे अब वह बहुत छोटा सा ही शहर आप समझ लीजिए है कि वह चोटा इस यह समझ लीजिए तो उसमें क्या होता है लोगों को पता होत पर सोटी देर गूमते रहें वहां पर एक जील टाइप किया हमने सोचा कि रात यहां गुजार लेंगे कोई दिक्कत नहीं है बट फिर नहीं समझ में आई सब को सब बोलेगी रेस्ट करना जुरूरी है तो चलो होटल में होटल में चले गए अब क्या हुआ कि उसने सिर्फ हमें आइडी को दे तो दी यह हो सकता है यह कुछ गरबड़ करते डर तो लगता है ना बिकॉस नहीं नहीं थे और ऐसा नहीं है कि आपको कॉलेज में जाकर आप कोई बहुत बड़े कांड़ वाले काम नहीं करोगे बट पहले ही दिन कोई नह हमारा दूसरा यह विकेंड था हम भार फरार ते यह बोल गजा रहे है। तो हुआ ये लगा है यह पकड़ आएगा आज उसने कुछ नीज फिर उसी उटल में जो सीनियर्स थे पोर्पिय्ज में अगरा लगी जो पार्टी चल रही ता्दी यजा immigrants आप बाहर जा कर दे तो जिससे हम यहां पर बचते बचते घूम रहे थे उसके पास ही हम वहां जाके पहुंच गए वहां पर हमें पकड़ लिया गया आप बोले कौन से यह के हो पस्ट यह क्या कर रहे हो मैंने का जी आज हॉस्टल बंक करके हम लोग यहां मदब लेट हो गए एंट्री करने में पूल वो गवर्ट आप बचनी के लिए अक्षा आजाओ आपने दोनों रूम लॉक करो हमारे वाले रूम में ठीक है और वहां पे उनकी पार्टी चल रही थी तो पहले से ही महौल में थे आप बयाला सुनाओ तुमारी हिम्मत कैसे हो यह एक बोल रहा है एनकी पेरेंट को को पून करो हम बोल रहने नहीं पेरेंट को मत पून करो डांस मास करवाना है यह करके दिखाना है यह करके दिखाना है तो उन्होंने बहुत जम के रैगिंग लिए बहुत जम के बाद में फिर उन्होंने रिलेक्स कर दिया पाते बाते हैं अगले दिन सुबह वही सीनियर कोई दिक्रत नहीं है वह जो गाड है क्योंकि जब आप यहां पर रहते हो तो यह जो गाडवा ड्यूटी दे रहे हैं इनको आप चार सालों से जानते हो ठीक आपको चार सालों अंदो उनका वह लास्ट यह था लास्ट यह था फिर भी वह जो उसमें से एक सीनियर थे पुनित सरकर के थे मैं उनको जानता भी था अच्छी से तो वह जितनी भी बार मिलते थे बहुत बढ़ी आया तुम लोगोंने जो काम किया पहले यहर में बोले हमने भी किये इतने क अब आप निगे वोगी पाटी बहुत है अब अमें गयी जाना है यही रहा है उसके बाद में फिर दिरे यह एक फिर वो जिसको बोलते है फ्रेशरस नाइट होती है वो फ्रेशरस नाइट के बाद में यह बाउंडरी रड़ जाती है अब परिवह घूमों को यह अगर आने वाले हो वह बहुत मज़ेदार है प्लीज जम के मैनद करें आप सभी लोग इस मैं रिक्वेस्ट और मैं तो जा रहा हूं कि मैं तो इन एटी में पहुंच पाया आप लोग आएटी में जाएं और ऐसे मज़ेदार किससे मुझे से शेयर करना फिर वहाँ जाके सब्सक्र सब्सक्राओ करें गले है जा आओ करेंग् सब्सक्राओ करें ग्हां जान जान नान दो चे अ